कि दो चार साहरों के सुनने के बाद होसला मुझे में भी आया है और माफी चाहता हूँ अगर कोई गलती हो जाए तो माफ कर देना ये लड़का गाउं से आया है और नजर है कि जिन्दा लास हो गया हूँ जिन्दा लास बन गया हूँ मुझसे मोहबद और बनावटी रिस्तों का दिखावा नहीं होता और कास मेरे अपने मुझे पुरे वक्त में न छोड़ते तो मैं भी जिन्दा होता मैं भी जिन्दा होता और अगली नजर है कि अब विखरने के बाद ये जाना है कि कोई भी रिस्ता खास नहीं होता कि अब विखरने के बाद ये जाना है कि कोई भी रिस्ता खास नहीं होता अरे साहाब आप गलत समझ रहे हैं मुझे बात तब किया जब पैसा पास नहीं होता और अब घरने के बाद ये जाना है कि कोई भी रिस्ता खास नहीं होता और आप गलत समझ रहे हैं साहाब बात तब किया है जब पैसा पास नहीं होता जब पैसा पास नहीं होता। और अगली निज़र है कि अव तो मन भर गया इस मतलबी दुनिया से, अब तो मन भर गया इस मतलबी दुनिया से, क्योंकि महाकाल के ओलाव किसी पर भी विश्वास नहीं होता। और ये आप लोग didheen कि लिए है, हैं पसंद है तुम्हेरा सोड़ी आएगी मेरी सघी कर तुम्हेरा सोड़ी मेरी सखीकर कर आप अर अगली लैने जब गर पे नीवन बेभी आता है उसी भे गरपे लक्षमी आthiko ढ़न कर घर में लक्षमी आ चिराग आया है खुछियां बन कर, अरे जाओ शाहब उस मा से पूछो जिसने जान बचाई योगी की, मा ने खुद की जान दे कर, जिसने जान बचाई योगी की मा ने खुद की जान दे कर, और अगली लाइन है, एक्स के लिए है, तो, सायद वो मुझे दोखा दे रही है, म मेरे दिल को अपने दिल से निकाल कर किसी गहर को दिल दे रही है और उसकी मासुमियत से दोखा न खा जाना योगी वो तो रकीब को भी अपना भाई कह रही है वो तो रकीब को भी अपना भाई कह रही है और ये ये कुछ लोगों के लिए है कि तुम्हारी नजरों में कोर काष्ट की निकलती है अरे जाओ साब योगी की नजरों वह आशीक वफादार नायों तो मुभबत सेंग नाम से मन भर चुका है। इतनी ववफा की महभू से हा यू इप उभफा के लां से मन भर चुका है। और ये जो हस्ता हुआ चेहहह देख रहा है ना अफिस में भिलपर। यह तो इसके अंδर का इंसान तो तो यह सब कुछ संभाल लेता हूं पर खुद को संभालना थोड़ा मुश्किल होता है और अब फुर्षत मिले ना मेरे जान तो सिर्फ गले लगा लेना क्योंकि मर्द को भीज़र्द होता है और आजकल की यूद के लिए है कि उनको सम्झा रहा हूं कि तुम ग्यानी हो अग्यान नहीं तुम ग्यानी हो अग्यान नहीं पर तुम्हें एक बात बतानी बहुत जरूरी है प्यार मौपत के छक्रों में जो भी पढ़ा है उनकी कहानी रही अधूरी है वेटा ये चार दिनों के चोचलों से नहीं चलती जीने के लिए रोटी कपड़ा मकान और पढ़ाई भी ज़रूरी है और लाश्ट है लाश्ट सायद उसे मुझसे प्यार जिस्मानी ही करना था सायद उसे मुझे से प्यार जिसमानी ही करना था तबी तो वो मुझे छोड़कर चली गई है हम ही अन्जान थे जो मुभबत रूसे कर बैटे अरे योगी उसे बताओ जाकर उसके जाने के बाद जान भी तो चली गई है सुख लिए सुख लिए सुख लिए